Baba Ji प्रणाम। बाबा, आज जैसे राम और नाम को समझाया है सरल भाषा में, उसी तरह कर्म और भाग्य की थ्योरी को भी सिंपल भाषा में समझाने की कृपा करें। कर्म से भाग्य बनेगा या भाग्य के अनुसार कर्म होगा? सरल भाषा में इसे समझाने का कष्ट करें। इस प्रश्न को समझने के लिए सबसे पहले एक बात समझनी सबसे जरूरी है। मालिक कौन है, यह बात हम जब तक न समझेंगे तब तक कर्म और भोग, भाग्य, इसे न समझ पाएंगे। तुम्हें मैं पूछूं कि तुम्हारे शरीर का मालिक कौन? तुम जवाब दोगे कि मेरे शरीर का मालिक मैं हूं। आज तुम एक क्विंटल के वजन के व्यक्ति हो, आदमी हो, स्त्री हो। मैं पूछूं, आज से 20 साल पहले जब तुम्हारी उम्र 10 साल थी तो तुम्हारे शरीर का मालिक कौन? तुम कहोगे मैं। तब भी मैं मालिक था। अगर मैं पूछूं कि जब तुमने जन्म लिया तो उस शरीर का मालिक कौन था?
तुम कहोगे उस वक्त भी शरीर का मालिक मैं था। मैं कहूँगा जब तुम गर्भ में थे, पाँच चार महीने के गर्भ के थे, तो तुम्हारे शरीर का मालिक कौन? तुम कहोगे वैसे तो माता के गर्भ में था, पर मालिक तो मैं ही था। मैं पूछूँ कि जब तुम कंसीव हुए थे तो उस स्पर्म के मालिक कौन? उस अंडाणु से मिले उस स्पर्म और अंडाणु के मालिक कौन? सोचना पड़ेगा। फिर भी तुम कहोगे स्पर्म और अंडाणु मिले, मेरी शुरुआत हुई, तब भी मैं ही था। और मैं कहूँगा जब तुम माता के गर्भ में कंसीव नहीं हुए थे, माता के गर्भ में अंडाणु बन रहा था, पिता के वीर्य में स्पर्म बन रहा था, वीर्य पिता के शरीर में मौजूद था, अंडाणु माता के शरीर में मौजूद थे, तब उसका मालिक कौन था? तो तुम चक्कर में पड़ोगे। तो तुम ये कहोगे तब वीर्य का मालिक मेरा पिता था जिसके भीतर वो था, और अंडाणु का मालिक मेरी माता थी जिसके भीतर वो अंडाणु था। तुम कहाँ गए? खो गए, प्रोसेस के भीतर ही खो गए। और जब तुम क्विंटल भर के, तब भी मालिक तीस साल के, और जब तुम पंद्रह बीस किलो के मालिक दस साल के, तब भी तुम मालिक। जब तुम गर्भ से पैदा हुए तीन किलो चार किलो के मालिक, तब भी तुम मालिक। जब कंसीव हुए तब तो आपका कोई वजन नाम मात्र ही कह सकता है। ये वजन तुमने पाया कहाँ से?
गर्भ के अंदर माता के खुराक से आपको वजन मिला। जन्म होने के बाद आपने माता का दूध पिया, उससे बड़े हुए खाना पीना शुरू कर दिया, उससे बड़े हुए खूब खाया पिया, खेले कूदे, वजन बढ़ता गया, भार बढ़ता गया और तुम्हारे मैं की दावा भी बढ़ता गया। उस नगण्य वेट से शुरू हो गए तुम एक क्विंटल के हो गए। यह सच में तुम बढ़े कि तुम्हारा दावा बढ़ा? सचमुच ये वेट तुम थे या ये वेट बाहर की प्रकृति से लिया गया था? निश्चित ही तुम कहोगे कि यह वेट बाहर के खाद्यान्न सामग्री से लिया गया, यह वेट बाहर से जोड़ा गया खाद्य पदार्थों के द्वारा। फिर मैं कहूंगा, फिर ये तुम्हारा कैसे हुआ? धरती के अन्न से आया तो ये अन्न का हुआ, नदिया के पानी से आया तो ये पानी का हुआ, हवा की ऑक्सीजन से आया तो ये ऑक्सीजन का हुआ, ये पांचों तत्वों का हुआ। तुम्हारा कहां से हुआ? सच में तुम इस वेट के मालिक नहीं हुए, सिर्फ दावा हुआ। पता भी नहीं था तुम्हारा वेट कितना था स्पर्म और अंडाणु का, फिर भी तुम कहते हो कि मैं था। अति सूक्ष्म रूप में बढ़ता गया वजन, माता की कोख से बाहर आए, तीन साढ़े तीन चार किलो वजन, पांच किलो हुआ। माता की खुराक खाने के कारण हुआ। वह वजन तुम्हारा बढ़ा। तुमने दावा किया कि ये मैं हूं, ये मेरा है, शरीर मेरा है। दस किलो के हो गए तो शरीर मेरा है, बीस पचास किलो के हो गए तो शरीर मेरा है।
एक क्विंटल के तीस साल की उम्र में हो गए तो ये मेरा है। तो क्या वास्तव में तुम्हारा है? वास्तव में ये तुम्हारा नहीं है। और जैसी भ्रांति तुम्हें है, वैसी भ्रांति तुम्हारे माता पिता को भी हुई, और वैसी ही भ्रांति आदिकाल से चली आ रही है। जैसे तुम समझते हो कि मैं मेरे शरीर का मालिक हूँ, वैसे ही तुम्हारा पिता और तुम्हारी माता भी समझते थे कि हम हमारे शरीर के मालिक हैं। और उनसे पहले, पीढ़ियों पहले सभी समझते थे कि हम हमारे शरीर के मालिक हैं। आदि युग, आदम हव्वा स्वर्ग से निकाल दिया गया, बहिष्त से निकाल दिया गया। शुरुआत में वो थे, उसके बाद चलती गई श्रृंखला, और आज तुम एक क्विंटल के हो। तो क्या तुम हो या सिर्फ दावा करते हो? सच पूछो तो आप कहोगे हम दावा ही करते हैं। आज हम बच्चों को देखते हैं, दस पंद्रह किलो वजन है, कभी एक क्विंटल के हो जाएंगे। ये कहेंगे अब मैं ये हूं, कल मैं ये था। हम अपनी पुरानी तस्वीरों को देखते हैं, हमारी आइडेंटिफिकेशन हो जाती है उन शब्दों के, उन आकृतियों के साथ। क्या वास्तव में वो तुम होते हो? और यह भ्रांति यहीं तक नहीं रुक, रुकती कि मेरा वजन एक क्विंटल है। भ्रांति यहां पर आकर रुकती है कि ये शरीर का वजन तीस किलो, पचास किलो, एक क्विंटल नहीं है, बल्कि मैं ही हूं, शरीर ही मैं हूं। ये और भी भ्रांत धारणा हो गई।
पहले वजन बड़ा था, वजन के साथ साथ तुम्हारा मैं भी बढ़ गया, आधिपत्य बढ़ गया। पहले तुम दस किलो के मालिक थे, अब तुम एक क्विंटल के मालिक हो, और अब मालिक नहीं हो, अब तो तुम ही हो। मालिक में और स्वयं होने में फर्क होता है। एक चीज तुम्हारे पास है, उसके तुम मालिक हो, और अगर वो चीज ही तुम हो तो क्या होगा? अब ये मोबाइल है, मैं इसका मालिक हूं, समझा रहा हूं आपको। और अगर मैं मोबाइल ही होता तो क्या होता? तुम शरीर के मालिक नहीं हो, तुम शरीर ही हो। अब यहां तक बात अटक गई है। और क्या वास्तव में जैसी मैंने प्रणाली बताई, पिता के स्पर्म, उस थैली में स्पर्म, पिता मालिक था, थैली से बाहर आया संभोग के दौरान, माता के गर्भ में प्रवेश किया, अंडाणु से मिला और तुम्हारा बहुत अति लघु स्वरूप बन गया। तुम्हारी मलकियत शुरू हुई तुम्हारे अपने आप के होने की, बढ़ती गई, माता के खाने से बढ़ी, बढ़ती गई, बड़े हो गए, जन्म हो गया। अब तुम तीन या पांच किलो के मालिक हो, दस पंद्रह के हो जाओगे, बीस पचास के हो जाओगे, क्विंटल के हो जाओगे। भार ही नहीं बढ़ा, तुम्हारा दावा भी बढ़ा। आज तुम एक क्विंटल के हो, मालिक नहीं हो, तुम एक क्विंटल वजन हो। किसी वक्त दस बीस तीस किलो थे, किसी वक्त जब जन्मे तो तीन पांच किलो थे।
उससे पहले जब पिता के स्पर्म में थे, शरीर में मौजूद थे, तो वो मलकियत पिता की थी, तुम तो थे ही नहीं। और पिता की भी ऐसे ही एवोल्यूशन हुई, और फिर उसके पिता की भी, और फिर सीढ़ियों वाइस ये क्रम चलता रहा। ये सारा सिलसिला पीढ़ी दर पीढ़ी चलता ही रहा सीढ़ियों की तरह। शुरू कहां से हुआ? इतिहास कहता है। कोई कहता है कि मनु और शतरूपा से शुरू हुआ, कोई कहता है कि आदम और हव्वा से शुरू हुआ। सनातन कहता है कि मनु और शतरूपा का विवाह हुआ, उससे पांच संतानें हुई, यहां से चली कहानी। दूसरा धर्म कहता है आदम और हव्वा बहिश्त में थे, उन्होंने कनक खा ली, गेहूं, उनको दंड स्वरूप परमात्मा ने बहिश्त से, स्वर्ग से बाहर कर दिया। कहानियां हैं, सत्यवत्य का कुछ पता नहीं किसी को। बाबा सही कहते हैं, जा करता सृष्टि को साजै आपै जाने सोई। तुम शतरूपा और मनु की कहानी गढ़े जाओ, तुम एक अरब इकहत्तर करोड़ साल पहले सृष्टि का निर्माण कर दो। साइंटिस्ट साढ़े छह बिलियन वर्ष पहले शुरू करते हैं। इस्लाम धर्म कह दे कि परमात्मा ने कहा कि हो जा, सृष्टि हो गई। और सनातन धर्म हमारा कहता है एको अहम बहुश्यामी, परमात्मा ने संकल्प किया और सृष्टि हो गई।
बाबा कहते हैं, कवन सुवेला वक्त कवन, कौन सा समय था, कौन सी वेला थी, कवन थित कवन वार, तिथि क्या थी, वार क्या था, कौन सी रुत माह कमन, कौन सा महीना था, रुत कौन सी थी, कवन सुवेला वक्त कवन, कवन थित कवन वार, कवन सी रुत माह कमन, जित होया आकार। जब वह आकार प्रकट हुआ, उसकी कोई तारीख, महीना, कोई ऋतु, कोई साल, वेल न पाया पंडिता, समय पंडित नहीं जान सके, हालाँकि लिखा हुआ है। वेल न पाया पंडिती जय होवे लेख पुराण, नहीं तो पुराणों में लिखा होता, लेकिन लिखा हुआ है और झूठ है, अंदाजा है, साइंटिस्टों का भी अंदाजा है, सभी धर्मों का भी अंदाजा है। गपोड़ शंख, बिग बैंग हो गया, ये साइंटिस्ट गपोड़ मार रहे हैं। एको अहम भविष्यामि, ये धर्म गपोड़ मार रहे हैं, पता किसी को नहीं। कौन सा वेला वक्त कवन, कवन थित कवन वार, कौन रुत कौन माह, जित पाया आकार, बेल न पाया पंडित। पंडितों ने इसका वक्त खोजा नहीं। जय होवे लेख पुराण, नहीं तो पुराण में लिखा होता, लेकिन लिखा है पुराण में, गपोड़ लिखा है, गलत लिखा है। वक्त न पायो का दिया, काजी भी, इस्लाम भी इसका वक्त नहीं जान सका, हालाँकि इस्लाम बहुत बाद में हुआ, हमारे मनु और शतरूपा तो बहुत पहले हो गए। जे लिखण लेख कुरान, नहीं तो कुरान में कोई लेख लिखा होता।
थित वार ना जोगी जाने, जो योग करता है उसके साथ विलीन होता है, एकाकार होता है, वो भी नहीं जानता। रुत माह न कोई, वो भी नहीं जानता कि कौन सी रुत थी, कौन सा महीना था, कौन सी थित थी, तिथि, कौन सा वार था, सोमवार था, रविवार था, महीना कौन सा, ऋतु कौन सी, नहीं जानता। रुत माह न कोई, कौन सी ऋतु थी, कौन सा महीना था। जा करता सृष्टि को साजे, आपे जाने सोई। जिसने इसकी रचना की है वह खुद ही जानता है। न पंडित जानता है, न काजी जानता है, न धार्मिक विद्वान जानता है, न कोई शास्त्र जानता है, न कुरान जानता है, न वेद जानता, न पुराण जानता, न बाइबल जानता, कुछ कोई नहीं जानता, सब गपोड़ पंथी। वैज्ञानिक भी नहीं जानते हैं। कितने ही तर्क दे दें, सब एस्टिमेट्स हैं, अंदाजे, पता किसी को नहीं। पहला कर्म किसने किया? अब ये कहते हैं कि मनु और शतरूपा से सृष्टि का आगाज हुआ, और डार्विन कहता है कि अमीबा से सृष्टि का आगाज हुआ। सिंगल सेलुलर, यूनिसेलुलर से मल्टी सेलुलर और आगे बढ़ते गए, फिर बंदर बंदर से बंदा, हम पैदा हो गए। लेकिन किसी ने ये नहीं पूछा कि आजकल ऐसा क्यों नहीं होता। ये हुआ, ठीक हुआ, आजकल क्यों नहीं है अमीबा से बंदर और बंदर से बंदा क्यों नहीं बनता? कोई जवाब नहीं। Theory of evolution, Darwin, Manu और शतरूपा, आदम और हव्वा, निकलना सुनते आए थे बहिश्त से अदम का, लेकिन बड़े बेआबरू होकर तेरे कूचे से हम निकले। गलती क्या थी उनकी? उन्होंने कनक खा ली थी, कनक, भूख लगी, कनक खा ली और दंड मिला। यह सृष्टि कब शुरू हुई, कैसे शुरू हुई, किसने शुरू की, इसका कोई आदि अंत है नहीं जानने वाला। तो बात खत्म कर दी बाबा ने, जा करता सृष्टि को साजै आपे जाने सोई। गुरु नानक एक कर्ता को मानते हैं, ईश्वर को, उसने सृष्टि को सजा। लेकिन वैज्ञानिक इस मत से मतभेद रखते हैं। वो कहते हैं सृष्टि को किसी ने नहीं साजा, सृष्टि स्वयं में भी उत्पन्न हो गई। अब अलग अलग मान्यताएं, धारणाएं हैं, सब घचमच है, कुछ पता नहीं किस। सही कुछ नहीं, सभी के अंदाजे हैं। चलो अगर हम यहां तक मान लें कि मनुष्य तक आ गया डार्विन का अमीबा, और बाबा कहते हैं कि कर्मी आवे कपड़ा नदरी मोख द्वार, उससे पहले की सभी योनियां भोग योनियां हैं। और भोग योनियां पैदा क्यों हुई? भोग योनियों में पशु इतना कष्ट पाते हैं, चीरे जाते हैं, काटे जाते हैं। पहले मनुष्य के पास खाने योग्य कणक नहीं थी, खाद्य पदार्थ नहीं थे, वनस्पति नहीं थी, तो जानवरों को खा लेते थे।
जानवरों को मार के खाया। पाप किसने किया? किसी को मार के खाना पुण्य तो नहीं होता। और आदमी के पास मूंगफली तो थी नहीं, ना ही कैश्यू और एलमंड था, तो क्या खाया? खरगोश को मार के खा गए, जानवरों को मार के खा गए। तब तक आग का भी आविष्कार नहीं हुआ था। पहले कच्चा मांस, फिर आग का आविष्कार हुआ, पका के खाना शुरू हो गया। क्या तब पाप नहीं लगता था उसको? और फिर अगर परमात्मा ने सृष्टि की रचना कर दी तो संविधान भी लिखना चाहिए था ना, ऐसा करोगे तो पाप लगेगा, ऐसा करोगे तो पुण्य लगेगा। वो तो लिखा नहीं, फिर किसी का क्या कसूर? जब कोई संविधान कॉन्स्टिट्यूशन ही नहीं है तो किसी को पता ही नहीं कि किसी को मार के खाना पाप है। तो आदि मानव ने खरगोश मार के खा लिए, जानवर मार के खा लिए, तो पाप किसको लगा? ईश्वर को चाहिए था संविधान लिख देता। जैसे हमारे इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन बना तो सभी बच के चलते हैं, नहीं तो अपराध ही अपराध होते। अब कभी-कभी अपराध होते हैं। क्यों कम होते हैं? क्योंकि पता है कि अगर अपराध किया तो इसकी सजा मिलेगी। मजबूरी में किसी कारण से अपराध होते हैं। तो कॉन्स्टिट्यूशन परमात्मा ने लिखा नहीं, बनाया, लिखा नहीं। जैसे हमारा हिंदुस्तान का संविधान लिखा गया, साफ साफ है, बहस होती है उस पर, जज साहब बैठते हैं, दंड भी देते हैं। इन सभी बातों के ऊपर मनुष्य ने विचार कभी नहीं किया। रटे रटाए जवाब। अगर हम कह दें यह सृष्टि किसने बनाई, रटा रटाया जवाब, परमात्मा ने। तो परमात्मा को किसने बनाया? और बड़े परमात्मा ने। और बड़े परमात्मा को किसने बनाया? वो ओ और बड़े परमात्मा ने।
फिर उसको, वो तो खुद ही बस था। और अगर कोई खुद था सैपम, तो फिर सृष्टि को ही क्यों ना मान लें। विज्ञान ये तर्क देता है, ज्यादा बढ़िया है। अगर सैपम एक चीज को मानना है, खुद के प्रकाश से प्रकाशित, खुद ने खुद को ही जन्म दिया, अगर ऐसा एक तत्व, एक सत्ता हमने माननी है, तो फिर प्रकृति को ही मान लो, परमात्मा की भी क्या आवश्यकता है। यही बात बुद्ध ने कही। जब तुमने एक सत्ता को स्वीकार ही करना है जो कि खुद के प्रकाश से प्रकाशित हुई, खुद से ही जन्मी, तो फिर ईश्वर को, ईश्वर की जरूरत क्या है? अगर हमारे ऊपर से ईंट गिराने से ईंट नीचे सड़क पर गिर ही जाएगी, due to law of gravitation, due to gravitational force, तो ईश्वर की जरूरत क्या है? सृष्टि ही काफी है। सृष्टि का ये नियम है कि सेब नीचे ही गिरता है, ऊपर नहीं जाता, तो इसमें ईश्वर क्या करेगा? तो बुद्ध ने सर्वप्रथम ये बात कही कि ईश्वर की कोई आवश्यकता नहीं है, गैर जरूरी है ईश्वर। लेकिन यहां पर बात आकर रुकी नहीं। कुछ अंतस की खोज करने वाले लोगों ने वो अज्ञात हाथ देख लिए जो संसार को नचाते हैं। फिर उसको ही सैपम मानना पड़ा। एक ओंकार सत नाम करता पुरख, निरभौ निर्वैर अकाल मूरत, अजूनी सैपम गुरप्रसाद। उस एक तत्व को जब देखा सतोरी की झलक में सृष्टि को चलाते हुए, तो सृष्टि के ऊपर की सत्ता दिख गई। तो ऐसे व्यक्तियों ने, जिनको हम महात्मा गण कहते हैं, महर्षि कहते हैं, सिद्ध बुद्ध कहते हैं। उन्होंने जब देख लिए वो अदृश्य हाथ, तो वैज्ञानिकों की ये नास्तिकता, ईश्वर का न होना, उनकी नजरों में खत्म हो गया। अब दो सिद्धांत हैं। कर्म की थ्योरी समझा रहा हूं आपको, शांतिपूर्वक सुनते रहना। दो सिद्धांत बचे। एक सिद्धांत बचा कि ईश्वर नहीं है, प्रकृति के नियमानुसार सब कुछ घटित होता है। तुम ही हो करने वाले, तुम ही हो भोगने वाले। बुद्ध ने ऐसा ही कहा। लेकिन बुद्ध एक बात और कहते हैं, बात वहीं रुकती है जाके। महावीर कर्म फिलोसफी के अंदर यही बात कहते हैं, लेकिन महावीर कहीं और जाके भी रुकते हैं। प्रकृति के पार एक साक्षी तत्व पे रुक जाते हैं बुद्ध। प्रकृति के पार एक साक्षी तत्व पे रुक जाते हैं महावीर। डायरेक्टली परमात्मा को मानने वालों ने परमात्मा को ही कर्ता बताया। लेकिन जिन्होंने परमात्मा को नहीं माना, आवश्यकता नहीं है, है भी नहीं। जब नियम काम कर रहे हैं तो आवश्यकता नहीं, बात भी ठीक है। जब नियमों को फीड कर दिया गया, आम का फल बीजोगे, बीज बीजोगे, फल बबूल का आएगा ही नहीं, फल भी आएगा आम का। तो फिर ईश्वर की आवश्यकता क्या पड़ी? सूरज भी उगेगा, चंद्रमा भी उगेगा, ग्रह नक्षत्र तारे सभी आएंगे जाएंगे, उनके इफेक्ट भी धरती पे आएंगे, सब कुछ होगा और पौधा पनपेगा, अंकुरित होगा। छोटा पेड़ बड़ा पेड़ बनेगा, फूल लगेंगे, फल लगेंगे, फल लगेंगे, फल पकेंगे, फल पकेंगे, गिर जाएंगे।
दो सत्ताओं पे बात आके रुक गई। एक बुद्ध की सत्ता, महावीर की सत्ता, और एक सत्ता संतों की सत्ता, जिसे भगवान कृष्ण कहते हैं। मैं, लेकिन शायद आपको ज्ञात ना हो, दो फिलोसफीज जरूर हैं, लेकिन उन दोनों के भीतर एक कॉमन तत्व है। क्या? साक्षी। वो साक्षी को ही परमात्मा कहते हैं कृष्ण। हे अर्जुन, तू स्थिति प्रज्ञ हो जा। वो स्थिति प्रज्ञ कौन है? साक्षी। बुद्ध उसे साक्षी कहते हैं, कृष्ण उसे स्थिति प्रज्ञ कह देते हैं। तो अंततः एक सत्ता पे सभी जाने अनजाने इशारा एक सत्ता की तरफ ही गया। फासला इतना रहा क्योंकि हम तो एक अणु को भी नहीं बना सकते, कण के, रेत के कण के एक अणु को हम नहीं बना सकते, क्रिएट नहीं कर सकते। और यहाँ अणुओं का कोई ठिकाना ही नहीं। जिन धरतियों के पीछे हम कट मरते हैं इंच इंच के पीछे, उतने बड़े बड़े एस्ट्रॉयड्स तो आवारा फिरते हैं हमारे आसमान में। तो दो फिलोसफीज आई, जैसा करेगा वैसा भरेगा। इस बात से न कृष्ण मुनकिर थे, न महावीर, न बुद्ध, और इस बात से बाबा नानक भी मुनकिर नहीं थे। बात अड़ती कहाँ है? कर्म का फल मिलता है, सभी को पता है। गेहूं बीजोगे गेहूं, मूंगी बीजोगे मूंगी, बबूल बीजोगे बबूल, तो और आम बीजोगे आम। यहां तक बिल्कुल ठीक है, लेकिन बात ये आती है कि करता कौन है। अब बाबा नानक कहते हैं कर्ता पुरुष उस परमात्मा को जिसने सृष्टि को बनाया। वह परमात्मा और सृष्टि दोनों में भेद करते हैं।
लेकिन उपनिषद इन बातों को जवाब देते हैं। उपनिषद इस समस्या को हल करते हैं। उपनिषद क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि सृष्टि और परमात्मा दो है नहीं। ईशा वस्मिदम सर्वम यत किंच जगत याम जगत। जगत भी है, ईश्वर भी है, और इस जगत के कण कण में ईश्वर व्याप्त है। एक है, दो रूपों में है। जैसे पानी अगर माइनस डिग्री में आ जाए तो बर्फ ठोस बन जाएगा। पानी का स्वभाव लिक्विड, माइनस डिग्री के ऊपर ले जाओ चालीस में तो बर्फ बन जाएगा, और उबाल दो सौ डिग्री से ऊपर हजार डिग्री पे तो वाष्प बन जाएगा। तो अगर ठोस बर्फ को देखकर कोई कहे कि ये पानी नहीं है, या वाष्प को देखकर, गैसीय वाष्प को देखकर पानी को कोई कहे कि यह पानी नहीं है, ठोस बर्फ को देखकर कोई कहे कि यह पानी नहीं है, तो बिल्कुल ठीक कहे। पानी पानी है, बर्फ पानी नहीं है, वाष्प पानी नहीं है, तीनों के कमेंट्स बिल्कुल ठीक हैं, लेकिन फिर भी गलत है, क्योंकि एक कमेंट आकर तीनों के कमेंटों को ठीक कर देगा, मिला देगा। वो क्या कमेंट है कि चाहे पानी है, चाहे बर्फ है, चाहे वाष्प है, उसमें दो एटम हाइड्रोजन और एक एटम ऑक्सीजन का है, एच टू ओ। इससे कोई इनकार नहीं कर सकेगा। वाष्प बना पानी से उबलने के कारण, बर्फ बनी पानी से फ्रीज होने के कारण, लेकिन उनका केमिकल रासायनिक संरचना में कोई भेद नहीं पड़ा। तो उपनिषद आकर इन बातों को हल करते हैं। उपनिषद कहते हैं कि परमात्मा है और जड़ भी है, चेतन भी है और जड़ भी है, दोनों हैं, लेकिन दोनों एक में ही हैं।
जैसे पानी के भीतर छुपी हुई बर्फ भी होती है और पानी के भीतर छुपे हुए वाष्प भी होते हैं। प्रक्रिया की जरूरत है उन्हें तब्दील करने में। यहां पर आकर उपनिषद बातों को साफ करते हैं। कर्म कौन करता है? सबकी फिलॉसफीज अलग अलग है। कर्म मनुष्य करता है, फल भोगना पड़ता है मनुष्य को ही। कृष्ण कहते हैं कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन। फल मेरी प्रकृति निर्धारित करेगी, कर्म तू कर। लेकिन बाबा जी कहते हैं कि तुम हो भी, कर्म तो तब करोगे ना अगर तुम होगे। उनकी फिलॉसफी ये कहती है कि तुम हो ही नहीं। आज तुम कहते हो कि मैं एक क्विंटल का हूं, जो फिलॉसफी मैंने गिनाई बढ़ोतरी की, एवोल्यूशन की, उस हिसाब से तुम हो नहीं हो। एक क्विंटल के तुम हो नहीं, मानते हो, हो नहीं। कभी वेटलेसनेस थे और कभी अपने मालिक भी नहीं थे। कभी पिता के वीरी की थैली में थे और कभी जब पिता ने वो भोजन नहीं खाया तो बने भी नहीं थे। पीढ़ी दर पीढ़ी ये चलता रहा रिवाज। स्पर्म बने और आपका जन्म हुआ। आज आप कहते कि मैं एक क्विंटल का हूं, मैं हूं, शरीर मैं हूं। यहां पर आकर बात बढ़ती है कर्म के। उपनिषद इस बात को मिलाते हैं, इस भ्रांति को समाप्त करते हैं। वो कहते हैं कि प्रकृति के गुणों के अनुसार इस त्रिगुणमयी प्रकृति में सभी गुण, सत्वगुण, रजगुण और तमोगुण, आपस में बैलेंस रखने हेतु कर्म करती है।
प्रकृति के सत्व, रज और तम, ये गुण काम करते हैं और फल देते हैं। कर्म भी इनके द्वारा होता है, सत्व, रज, तम, और फल भी इनके कारण ही होता है, अच्छा या बुरा। प्रकृति के इन त्रिगुणों के कारण सत्व, रज, तम, इनके कारण अच्छा या बुरा कर्म होता है। तुम करता नहीं हो। उपनिषद भी यही बात कहते हैं, तुम करता नहीं हो। प्रकृति के त्रिगुण की कारण तुम कौन हो? वो ही जिसे बुद्ध साक्षी कहते हैं, महावीर साक्षी कहते हैं, कृष्ण अपने भीतर अवस्थित स्थिति प्रकट, और बाबा नानक उसे परमात्मा का रूप देते हैं, कर्ता। अगर गौर से देखोगे तो शब्दों का फर्क पाओगे, सत्ताओं का फर्क नहीं पाओगे। सत्ता एक ही है। जैसे किसी केमिकल रिएक्शन में अगर हम कैटालिटिक एजेंट ना डालें तो रिएक्शन होगी ही नहीं। ऐसे ही ईश्वर साक्षी है, ईश्वर दृष्टा है, उसकी मौजूदगी में सारा काम होता है, उसकी मौजूदगी में कर्म होता है और उसकी मौजूदगी में कर्मों का भुगतान होता है। और कर्म करना और भोग भोगना जिसकी मौजूदगी में होता है वो उसके कारण भी होता है। अब ये गहरे शब्द हैं, समझने की चेष्टा करें। देखिए, केमिकल रिएक्शन एक हो नहीं रहा। हमने जिन चीजों को मिला दिया उन चीजों को मिलाने से वो केमिकल रिएक्शन हुआ नहीं, रासायनिक क्रिया हुई नहीं। क्यों? क्योंकि किसी कैटालिटिक एजेंट की आवश्यकता थी। जैसे ही हमने कैटालिटिक एजेंट रखा उसमें, हालाँकि उसका कोई काम नहीं था, लेकिन उसकी मौजूदगी जरूरी थी।
जैसे ही कैटलिटिक एजेंट हमने रखा, केमिकल रिएक्शन शुरू हो गई, कर्म शुरू हो गया। कर्म किया किसने? केमिकल रिएक्शन के लिए जिम्मेवार कौन? जो केमिकल्स आपस में मिले वो कहेंगे हम तो जिम्मेवार नहीं है, हम कब मिले? अगर कैटलिटिक एजेंट ना आता तो हम मिल ही नहीं सकते थे। बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन कैटलिटिक एजेंट कहेगा कि मैं जिम्मेवार कैसे, जब मैंने किया ही कुछ नहीं। I was only present there, मैं सिर्फ वहां मौजूद था। एक क्लास में बच्चे शोर मचा रहे हैं, वहां का टीचर नहीं है। टी-, टीचर ने देखा कि शोर मच रहा है, चुप करके क्लासरूम में आया और अपनी कुर्सी पे बैठ गया। बच्चों ने शोर मचाना बंद कर दिया। टीचर ने कुछ कहा भी नहीं बच्चों को कि चुप हो जाओ, शोर मत मचाओ, कुछ नहीं कहा। बच्चे चुप हो गए। केमिकल रिएक्शन शुरू हो गए कैटालिटिक एजेंट के आने से। कैटालिटिक एजेंट ने कुछ नहीं किया, सिर्फ मौजूद हुआ। तो जो ये रिएक्शन हुई chemical reaction, who was responsible for that? इसका जवाब मिला नहीं किसी को। वैज्ञानिक इसका जवाब नहीं दे पाए। धार्मिक लोग भी इसी ऊह-पोह में फंसे पड़े। जब बिजली का बल्ब की रोशनी में एक कत्ल हो गया, और बिजली का बल्ब ना होता तो कत्ल नहीं होता, और बिजली के बल्ब की रोशनी तले कत्ल हुआ, who is responsible for that murder? उस कत्ल के लिए जिम्मेवार कौन? बल्ब की रोशनी के बिना मर्डर हो नहीं सकता था, और बल्ब का इसमें योगदान कुछ नहीं, सिर्फ मौजूदगी के अलावा। तो कत्ल किसने किया? जिसने एक दूसरे का कत्ल किया वो भी कहेंगे कि अगर बल्ब ना होता, रोशनी ही ना होती, हमें पता ही ना चलता। ये उलझन भरा सवाल है, ये फंस के रह गया, लेकिन इसको हल किया बाबा ने।
बाबा कहते हैं कृष्ण ने भी हल किया और सभी ने हल किया इनडायरेक्टली। बुद्ध ने भी हल किया, महावीर ने हल किया, सभी मनीषियों ने इसको हल किया अलग अलग नाम देकर। बाबा कहते हैं कि वो खेल खेल रहा है। अगर किसी ने करोड़ रुपया कमा लिया, मैं आपसे पूछता हूं, और वह उन रुपयों को दान दे या शराब पिए या बुरे कर्म करे या अच्छे कर्म करे, सेवा समर्पण में लगाए, भूखों भूखों को भोजन दे, गरीबों को दान दे, बीमारों को औषधि दे, इलाज करवाए, दुखियों को उनकी जरूरतें पूरी करे, या अपने ही कमाए हुए धन से वह आग लगा दे उसको, कोई कुछ कह सकेगा? सोच के जवाब दीजिए। अगर तुमने करोड़ रुपया कमा लिया अपनी मेहनत से, तुम उसको जलाओ गलाओ, शुभ कामों में खर्चो, बुरे कामों में लगाओ, आपको कोई चैलेंज है? नहीं। तो बाबा कहते हैं इसी तरह उस सत्ता को कोई चैलेंज नहीं, वह खेल खेल रहा है और खेल भी बड़ा सुंदर खेल रहा है। आप पे खेले, खेल खेल भी वही है, खिलाड़ी खिलाड़ी भी स्वयं है, और जिससे खेल खेला जाता है वह द्रव्य भी वो है। फुटबॉल भी वो, फुटबॉल के किक मारने वाले खिलाड़ी भी वो, और फुटबॉल का खेल भी वो।
आपे खेले खेल खिलाड़ी, आपे खेलन हारा हूँ। कर्मी आवे कपड़ा, अब आखिरी बात आ रही है। अब बात को कंडेंस कर कर मैं थीम पर आऊंगा। कर्मी आवे कपड़ा, उसकी रहम से हमें ये जामा मिलता है, जो हम कर्म करने में स्वतंत्र हैं, जिसके द्वारा वो कर्म करता है। हमारी संरचना शरीर की ऐसी बनाई परमात्मा ने खेल खेलने के लिए, जो हम भली भांति कर्म कर सकें, खेल खेल सकें। कर्मी आवे कपड़ा, नदरी मोख द्वार। मानव शरीर भी वो देता है और मोक्ष का द्वार भी उसकी कृपा के बिना नहीं खुलता। नानक ऐवें जानिए, अब ये सुंदर शब्द है। नानक कहते हैं कि ऐसे जानो, मानो नहीं। अब ये थीम है सारी जपजी का। कर्मी आवे कपड़ा, नदरी मोख द्वार, नानक ऐवें जानिए, ऐसे जानो, क्या जानो, सब आपे सचियार। वह साचा साहब सब आप ही है, जड़ भी वो, चेतन भी वो, सब वो, सब आपे सचियार। कर्मी आवे कपड़ा, नदरी मोख द्वार, नानक ऐवें जानिए, जानिए। मान के नहीं बैठ जाना। आज लोग मान के बैठे हैं, क्रांति घटित नहीं होती, दुखी रहते हो। अगर तुमने जान लिया, सचमुच जान लिया, और वो जानने वाला कोई एक होता है, बाबा नानक। नानक ऐवें जानिए सब आपे सचियार। अगर वो आप ही समुद्र है तो समुद्र लहर बने, समुद्र समतल हो जाए, समुद्र शोर करे, समुद्र की एक लहर मरे, समुद्र की एक लहर दूसरे को मारे, समुद्र की एक लहर फुट मीटरों ऊपर उठे, समुद्र की एक लहर नीचे पाताल में जाए, किसी को क्या फर्क पड़ता है जब है ही सारा समुद्र।
नानक एवें जानिए सब आपे सचियार। यहां आकर बात खत्म होती है। अगर सब कुछ परमात्मा है तो वह जो करता है, सब कुछ परमात्मा है तो जो करता है वही करता है, जब है ही वो। अगर सब कुछ समुद्र है तो समुद्र की सारी गतिविधि समुद्र ही करता है। सब आपे सचियार, चाहे बाहर की परिस्थितियों के वश करता है, चाहे भीतरी किसी परिस्थितियों के वश करता है, लेकिन वो सब करता है अपने ही भीतर। फल भी उसका खुद ही भोगता है, करता भी खुद ही है। ये खेल, ये रंगमंच, खेल की सारी स्क्रिप्ट, कहानीकार, एक्टर, एक्ट्रेसेस, विलियन, जोकर, सब वो रला मला के उसने खेल खेला। स्क्रिप्ट उसकी लिखी हुई थी। अब नानक क्या कहते हैं, रोज प्रश्न आ जाते हैं। स्क्रिप्ट लिखी हुई है, मैंने कल भी बोला था, पता होता नहीं उनको। स्क्रिप्ट लिखी हुई है, पता होता नहीं उसको। तो बाबा कहते हैं कि मेरी बात मत मानो, मेरी बात मत मानो, तुम जानो नानक एवें जानिए, मानिए नहीं जानिए, सब आपे सचियार। सारा कुछ खुद ही वो साचा साहब है, उसके सिवा कुछ नहीं। द्वंद्व पैदा होता है, झगड़ा पैदा होता है, न्याय अन्याय की बातें, पाप पुण्य की बातें, डाके दान की बातें, दुख सुख की बातें तब पैदा होती हैं जब दुई पैदा होती है। दूसरी सत्ता यहाँ कोई नहीं। बाबा कहते हैं दूसरी सत्ता यहाँ कोई नहीं है, सब आपे सचियार, सारा कुछ वह खुद ही है।
अब मुझे जवाब दीजिए, जब है ही वो, दूसरा है ही नहीं, तो करेगा कौन? जो है वो ही करेगा ना। जब दूसरा है ही नहीं, अगर दूसरा करेगा तो वह सिर्फ थोपना होगी। उस व्यक्ति की तरह जो कहता है कि मैं तो एक क्विंटल का हो गया था, नहीं, मैंने सारी प्रोसेस तो शुरू से समझाई आपको। कहां से पीढ़ी चली, स्पर्म चला, स्पर्म स्पर्म स्पर्म, अंडाणु मिलते गए मिलते गए, आगे बच्चे, फिर आगे, फिर स्पर्म, फिर अंडाणु मिले। उस वक्त आपका कोई वजन नहीं था, फिर वजन बढ़ना शुरू हो गया यहीं की चीजें खाकर, फिर दो पांच किलो के पैदा हुए, फिर दस बीस पचास किलो क्विंटल के हो गए। अब तुम कहते हो मैं क्विंटल का हूं, मैं हूं। क्या तुम वास्तव में हो? सच्चाई है, वास्तव में तुम नहीं। और सभी ये मानते हैं कि हम हैं। तो बाबा कहते हैं कि देखिए, मानना तो है नहीं, मानने से तो आप दुखी ही रहोगे, मानने से तो इसका हल होने से रहा, मानने से तो आप सुखी होने से रहे। यह तो जानना पड़ेगा। तो जानना कैसे पड़ेगा? जानना पड़ेगा उस सेंटर पर जाकर जहां से जाना जा सकता है। और वो सेंटर है कहां? वो सेंटर है आपके ही भीतर। वहां गहरे उतर के जानना पड़ेगा कि सब आपे सच्चार। और बाबा की इस बात को प्रमाणिक सभी शास्त्र करते हैं। आपने गौर से पढ़े हो ना पढ़े हो। ईशावास्य उपनिषद क्या कहता है? ईशावास्य मिदम सर्वम यत किंच जगतयाम जगत। ईश्वर इस जगत के कण कण में विद्यमान है। He is omnipresent. जिधर देखता हूं उधर तू ही तू है, हर जर्रे में तू ही तो रूबरू है।
नानक ऐवें जानिए सब आपै सचियार। यह है आपका गोल ऑफ लाइफ, सुखी होने का महामंत्र, मूल मंत्र। जैसे ही आप जान लोगे कि उसके सिवा दूसरा है नहीं, झगड़े दुई के कारण होते हैं, लेकिन वह दो तो है नहीं, वह तो एक है। तो सारे भ्रम, भेद से पैदा हुए भ्रम टूट जाएँगे, क्योंकि भेद खत्म हो गया। जब दो है ही नहीं तो भेद खत्म हो गया। दादू दूजा को नहीं, दूजी मन की दौड़, दौड़ मिटी संशय गया। जैसे ही आपने जाना सब आपे सचियार, नानक ऐवें जानिए। मैं बहुत बार आपको ये शब्द कहता हूं, पुकार पुकार के, बाबा भी पुकार रहे हैं, जानिए मानिए नहीं। ये दुनिया आज इतनी दुखी है, कारण सिर्फ मानने के कारण। मैं शरीर हूं, माना जाना नहीं। मैं ये इंद्रियां हूं, माना जाना नहीं। मैं यह मन चित्त अहंकार हूं, माना जाना नहीं। बाबा कहते अगर मुक्त होना है तो जानना ही एकमात्र रास्ता है। नो दाई सेल्फ, अपने आप को जानो। हु आर यू जानना पड़ेगा। मानने से समस्या हल होती ही नहीं, मानने से दुख दूर होता ही नहीं, मानने से दुविधा बनी ही रहेगी। तो इस तरह जानो, जानो कि वह एक ही है, और जब एक ही है फिर द्वंद्व काहे का? कौन पाप करेगा, किससे पाप करेगा? कौन पुण्य करेगा, किसको पुण्य करेगा? वह एक है। जैसे ही समाधि से बाबा बाहर आते हैं, पहला शब्द उनका एक ओंकार।
दो नहीं है। समझने वाले वहाँ पर समझ लेते तो दुविधा खत्म थी। जैसे ही दो आते हैं, वैसे ही दुविधा शुरू होती है और जैसे दुविधा शुरू होती है, वैसे दुख शुरू होता है। यह है कर्म की फिलोसफी। भाग्य। बिल्कुल एक्यूरेसी खेल रहा है वो ईमानदारी से। खेल तो रहा है, क्योंकि अकेला है। नानक विगसै कर विचार, अपनी इस सृजना को देखकर खुश भी होता है। इसको देख देख कर खुश होता रहता है। अपनी ही सृजना को रच के और उस सृजना को रची हुई सृजना को देख कर नानक विकसै कर विचार, ये विचार करके मेरी रचना खुश होता है। लेकिन एक है, दूसरा नहीं है, एक ओंकार। सभी धर्मों ने कहा, एको अहम द्वितीयो नास्ति, अहम ब्रह्मास्मि, मैं ही अनल हक, दूसरा नहीं है। कर्म और भाग्य। खेलता तो वो है, तुम्हारे द्वारा खेलता है, लेकिन कोई राजा ये ना कहे कि मैं राजा हूँ, कोई सेवक ये दुख ना माने कि मैं सेवक हूँ, कोई स्त्री पुरुष ये ना समझे कि मैं स्त्री हूँ, मैं पुरुष हूँ। यह सारी सृजना उसकी है। नानक ऐवें जानिए सब आपे सचियार। यह सृष्टि का कण कण, रुआ रुआ सब वो आप ही है, उसके सिवा और कुछ नहीं। भिखारी भी वो है, दुखी भी वो है, सुखी भी वो है, गंदगी भी वो है, आनंद भी वो है, दुख भी वो है, दुर्गंध भी वो है, सुगंध भी वो है, गंगा जल भी वो है और गंदा नाला भी वही है। संत ऐसा ही कहते हैं, जिसने जाना ऐसा ही पाया।
तुम्हारी कोई फ्रेल, फ्री विल नहीं है। फ्री विल है उसकी। तुम कुछ करते नहीं ऐसा नहीं है, तुम कुछ कर सकते नहीं ऐसा है। हृदय को तुम धड़का रहे हो, इसको रोक सकते हो? श्वास को तुम ले रहे हो, तो कोरोना में श्वास क्यों नहीं लिया? ये चाँद तारे तुम निकालते हो, तुम छिपाते हो। ये ग्रह नक्षत्र, इतनी गैलेक्सीज बिल्कुल सूत्र में बधी, सारी कायनात पाबंद समय की। तुम करते हो पाबंद से, तुम नचाते हो सारा। बाबा कहते हैं कि ये सारी रचना उसने रची और इस रचना को देख देख कर वो विगसै कर विचार, वह खुश होता है और खुद ही दुख पाता है, खुद ही सुख पाता है, लेकिन ना सुख है ना दुख है। सभी संतों ने अपने अपने ढंग से बोला, ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या। जगत मिथ्या का अर्थ क्या था? जिसे तुम दुख की तरह देखते हो वो दुख है नहीं, जिसे तुम सुख की तरह देखते हो वो सुख है नहीं, जिसे तुम जीवन की तरह देखते हो वो जीवन है नहीं, वो मृत्यु में तब्दील हो जाएगा। और जिसे तुम मृत्यु की तरह देखते हो वो मृत्यु है नहीं, क्योंकि वो जीवन का आगाज है। और अगर महामृत्यु में प्रवेश हो जाओगे तो वो अखंड जीवन में कन्वर्ट हो जाएगा। टेढ़ी फिलोसफी है, सरल शब्दों में इससे ज्यादा सरल नहीं बोला जा सकता, समझना पड़ेगा, अपने अनुभव से समझना पड़ेगा। लोग मुझे कह देते हैं कि हम क्यों नहीं कुछ कर सकते, हम कर सकते हैं। ये देखो, हम अपनी मेहनत से मैजिस्ट्रेट बन गए, हम अपनी मेहनत से सीएम बन गए, पीएम बन गए, कलेक्टर बन गए, उस ओहदे पे हैं, उस ओहदे पे हैं, वो जमीन मेरी, वो कारखाना मेरा, मेरे पास इतने दास, इतनी दासियाँ, इतने नौकर, इतने चाकर, इतने जहाज, इतने कार, सब कुछ मेरे पास।
और हमने अपनी मेहनत से कमाया, हम कर क्यों नहीं सकते? हम कर सकते। बिल्कुल कर सकते हो। कौन कहता है तुम नहीं कर सकते? लेकिन कर करके सुखी भी होते हो, सुख मिला। अगर सुख मिला तो यहाँ क्या झक मार रहे हो? अगर सुख मिल गया होता तो इस धरती पर फिर फिर जन्म लेने की आवश्यकता क्या थी? अगर परम सुख उतर गया होता तुम्हारे किसी भी कृत्य के कारण, हाँ डिग्री कमा सकते हो, धन कमा सकते हो, मैजिस्ट्रेट बन सकते हो, सीजेआई बन सकते हो, पीएम सीएम बन सकते हो, सब कुछ बन सकते हो मेहनत करके। लेकिन जिसे हम सच्चा सुख कहते हैं, और वह अगर शॉर्ट परिभाषा में मैं बोलूं परमात्मा, सच्चा सुख परमात्मा है, अखंड सुख परमात्मा है। तुम कोशिश करके कुछ बन तो सकते हो, हो नहीं सकते। फिर समझ लेना, तुम कोशिश करके कुछ बन तो सकते हो, पर जो तुम हो आनंद के पुंज, वो हो नहीं सकते कोशिश करके। इन आखिरी शब्दों को आप कतारे के अंदर रख लेना, सर्कल में। तुम कोशिश करके कुछ बन तो सकते हो, कुछ भी बन जाओ, कोई बात नहीं, सारी सृष्टि के मालिक बन जाओ, सिकंदर बन जाओ, बन जाओ, लेकिन जो तुम हो, आज सारे माँ बाप बच्चे को कुछ बनाने के लिए उत्सुक हैं। कोई माँ बाप नहीं चाहता कि उसका बच्चा जो है वो हो जाए। ना बुद्ध के पिता चाहते हैं कि बुद्ध वो ही हो जाएँ जो हैं, ना पीएम सीएम के माँ बाप चाहते हैं कि ये जो हैं भीतर से सच में हैं वहाँ वही हो जाएँ।
बन तो सकते हो, हो नहीं सकते। और सच्चा सुख पाना हमारा लक्ष्य है। लक्ष्य भी है, जरूरत भी है। इस सच्चे सुख के बिना हम तड़पेंगे, जलेंगे, जागेंगे, दुखी होंगे। और सच्चा सुख तुम्हारे बनने से मिलता नहीं, क्षणिक सुख मिलता है, अखंड नहीं मिलता। अखंड सुख मिलता है कुछ होने से। छोटा सा सूत्र, हो जाओ जो तुम हो। और ये होने के लिए करना वरना सब रोकना होगा, ठहरना होगा। ठहर कर तुम वही हो जाओगे जो हो, और यही तुम्हारा अंतिम लक्ष्य है। और इसी से तुम्हें चैन आएगा, सुकून आएगा, सुरूर आएगा, मस्ती आएगी, आनंद आएगा। महासुख महा आनंद का जन्म होगा अगर तुम जो हो वो होने में कामयाब हो गए। धन्यवाद।